नमस्ते दोस्तों, जोहार। मैं Abhishek Chakraborty आप सभी का फिर से अपने यूट्यूब चैनल पर स्वागत करता हूं। दोस्तों क्लास 8, 9 और 11 के रिजल्ट्स को लेकर बहुत बड़ी अपडेट सामने निकल के आई है। जी हां दोस्तों, आप सभी को मालूम है कि आज जुलाई का अंतिम दिन है, यानी 30 जुलाई है और अभी तक आप लोग का रिजल्ट जो है जारी नहीं किया गया है। और साथ ही दोस्तों आप लोग का ना तो सिलेबस जारी किया गया है, ना ही एग्जाम पैटर्न को बताया गया है। तो काफी सारे स्टूडेंट जो अभी प्रॉब्लम में है कि उनके साथ क्या होने वाला है, आगे वो लोग एग्जाम की तैयारी कैसे करें, कौन सा चैप्टर पढ़े कौन सा नहीं पढ़े, उन्हें कुछ समझ में नहीं आ रहा है। तो दोस्तों उसी को लेकर एक बहुत बड़ी अपडेट सामने निकल के आई है कि क्या होने वाला है आगे। तो दोस्तों शुरू से लेकर अंत तक इस वीडियो को जरूर देखिएगा। चैनल पर नया है तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा ताकि आगे की वीडियोस की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। और जल्दी जल्दी इस वीडियो को अपने फ्रेंड्स के बीच शेयर कर दीजिए। तो दोस्तों स्क्रीन पर आप सभी देख सकते हैं आज का अपडेट क्या दिया गया है। साफ साफ शब्दों में लिखा गया है। जी हां दोस्तों, साफ साफ शब्दों में लिखा गया है, रिजल्ट में देरी से पढ़ाई में आ रही है बाधा। जी हां दोस्तों, आप सभी को मालूम है कि 30 जुलाई जो है आज बीतने वाला है और अभी तक आप लोग का रिजल्ट जो है क्लास 8, 9 और 11 का जारी नहीं किया गया है, जिसके कारण जो बच्चे समझ नहीं पा रहे कि वो आगे की क्लासेस की तैयारी कैसे करें। ना तो आप लोग का सिलेबस जारी किया गया, ना तो आप लोग को एग्जाम का पैटर्न बताया गया, जिसके कारण स्टूडेंट्स को भी प्रॉब्लम हो रही है, टीचर्स को भी प्रॉब्लम हो रही है। साफ साफ यहां पे लिखा गया, आप देख सकते हैं, तीन माह के लिए बढ़ाई गई थी सत्र की अवधि। जी हां दोस्तों, यहां पे साफ साफ देख सकते हैं। और उसके साथ ही लिखा गया है कि वर्ग 8, 9 एवं 11वीं का रिजल्ट जारी नहीं और सही से पढ़ाई जो है इसके कारण से शुरू करने में आप सभी को क्या हो रहा है, परेशानी हो रही है। ठीक है, तो ये लिखा गया यहाँ पे साफ साफ शब्दों में। आगे क्या लिखा गया है देख सकते हैं यहाँ पे, रिजल्ट में रिजल्ट में देरी से स्कॉलरशिप तथा पोशाक की सूची देना आसान नहीं है। शिक्षा महकमा पटरी पर आने का नाम नहीं ले रहा है। पहले कोरोना और फिर विभागीय लापरवाही व झारखंड अकादमी काउंसिल ने इसे बेपटरी में लाने में कोई कसर नहीं छोड़ा है। आलम यह है कि रिजल्ट में देरी से गुरुजी को फजीहत अलग से हो रही है। जी हां दोस्तों, केवल आप लोग को ही प्रॉब्लम नहीं हो रही है दोस्तों, बल्कि आप लोग के स्कूल के टीचर्स को भी यह दिक्कत हो रही है कि आपको क्या पढ़ाए और क्या ना पढ़ाए, अभी तक कोई भी जो आप लोग का डिटेल नहीं बताया गया, तो जिसके कारण आपके साथ टीचर्स को भी यह प्रॉब्लम हो रही है। आगे देख सकते हैं क्या लिखा गया, साफ साफ शब्दों में लिखा गया है कि स्कूल शिक्षा एवं साक्षरता विभाग ने कोरोना को देखते हुए सत्र को तीन माह के लिए बढ़ा दिया था। अब चौथा महीना भी जो है बीतने को है। जी हां दोस्तों, आज 30 जुलाई है और ये भी आज बीत जाएगा, यानी आप लोग जो है अगस्त में अब प्रवेश करने वाले हैं, लेकिन आप लोग का रिजल्ट का कोई भी ठीक ठिकाना नहीं है। वही दोस्तों क्या लिखा गया, अब क्लास 8, 9 और 11वीं का रिजल्ट जारी नहीं हुआ, अभी तक जो है आप लोग का रिजल्ट जो है जारी नहीं हुआ है। जो क्लास 8 के स्टूडेंट है वो 9वीं में जाएंगे, जो क्लास 9 के वो 10वीं में जाएंगे और क्लास 11 के 12वीं में जाएंगे। तो इस कारण से वो लोग जो है रिजल्ट नहीं जारी करने के कारण जो है वो लोग विधिवत रूप से अपना पढ़ाई भी नहीं कर पा रहे हैं। कुछ छात्र छात्रा बगैर रिजल्ट निकलने से ही पहले से स्कूल आ रहे हैं। शीघ्र ही रिजल्ट निकालने के लिए स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग की ओर से जो है आप लोग का निर्देश जारी किया गया है। बावजूद इसका अनुपालन करना आसान नहीं है, क्योंकि आप सभी को मालूम है रिजल्ट निकालने से पहले शिक्षकों से स्कॉलरशिप तथा पोशाक के लिए बच्चों की सूची मांगी गई है।
जी हाँ दोस्तों, आप सभी को मालूम होगा कि आप सभी का जो है स्कूल का ड्रेस जो है चेंज होने वाला है और स्कॉलरशिप के लिए जो स्टूडेंट्स को पैसे नहीं मिले उन्हें पैसे भी दिए जाने हैं, तो उसको लेकर के काम को लेकर के टीचर्स को लगाया गया है, जिसके कारण जो है उन लोगों को काफी प्रॉब्लम हो रहा है रिजल्ट जारी करने में। ठीक है, जुलाई माह समाप्त होने के महज दो दिन बाकी है। स्कूल में एक जुलाई से जो है सत्र शुरू हो जाना चाहिए था। आप सभी को मालूम है कि कहा गया था कि जुलाई के एक तारीख से आप लोग का सेशन स्टार्ट हो जाएगा, लेकिन जुलाई बीत गया दोस्तों, अभी तक आप लोग का रिजल्ट जो है जारी नहीं किया गया। अब अगस्त का पहला सप्ताह में भी जारी हो या नहीं हो, इस पर भी संशय बना हुआ है। यहां पे देख सकते हैं आगे लिखा गया क्या कि रिजल्ट में देरी से सत्र शुरू नहीं हुआ है और लगभग पचास हजार से अधिक छात्र छात्राओं की सूची भी तैयार नहीं हो रही है। अंत में इसका ठिकरा जो है शिक्षकों पर ही फोड़ा जाएगा कि लेट क्यों हुआ, कैसे हुआ, ये सारा का कारण का स्पष्टीकरण टीचर से ही मांगा जाएगा। ठीक है, तो दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं कितना ज्यादा ये प्रॉब्लम्स में है यहाँ पे जैक बोर्ड की जो सिचुएशन है यहाँ पे। तो इसलिए दोस्तों आप लोग जो है रिजल्ट का वेट मत कीजिए। ठीक है, आप लोग जो है अपना पढ़ाई आगे की क्लासेस के लिए स्टार्ट कर दीजिए। आप लोगों को कोई भी सब्जेक्ट में प्रॉब्लम होती है तो नीचे कमेंट कीजिएगा, मैं उसके लिए आप लोग को जरूर हेल्प करूंगा। ठीक है, अभी जो है हम लोग सिलेबस का वेट कर रहे हैं कि सिलेबस आ जाए तो हमें मालूम चलेगा कि आप लोगों को क्या क्या चैप्टर्स पढ़ाना है और कौन कौन सा सब्जेक्ट में आप लोगों को प्रॉब्लम होती है, नीचे कमेंट करके बताइएगा। जैसे सिलेबस आती है आप लोगों को जो है क्लासेस इस यूट्यूब चैनल के थ्रू से, चाहे आप Class 8 हो में हो, 9 में हो, 11 में हो या 12 में हो, आपको सभी क्लासेस के वीडियोज इस चैनल के थ्रू से मिल जाएगी। तो आप लोग को जिस सब्जेक्ट में प्रॉब्लम होती है नीचे कमेंट करके बताइएगा, मैं जल्द से जल्द सिलेबस आने पर आप लोग के लिए क्लासेस स्टार्ट कर दूंगा। ठीक है, और जल्दी जल्दी अपने वीडियोज को जो है अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए ताकि वो भी इस चैनल के साथ जुड़ सके और साथ में मिलकर हम लोग तैयारी करें ताकि अच्छा से अच्छा मार्क्स ला पाए। तो दोस्तों ये था आप सभी के लिए अपडेट। तो आशा करते हैं दोस्तों आज का वीडियो आप सभी को पसंद आया होगा। अगर आप लोगों को कुछ जानकारी चाहिए होगी तो आप हमें पर्सनली इंस्टाग्राम में मैसेज करके अपने सवालों को पूछ सकते हैं। Telegram Channel को ज्वाइन करके रख लीजिएगा दोस्तों, क्योंकि यहाँ पे ही मैं सबसे पहले कोई भी अपडेट या कोई भी पीडीएफ या नोट्स यहीं पे आप लोगों को बीच शेयर करता हूँ। ठीक है, तो जो जो स्टूडेंट अभी तक टेलीग्राम और इंस्टाग्राम में मुझे फॉलो नहीं किया है तो जल्द से जल्द फॉलो कर लीजिए। आशा करते हैं दोस्तों आज का वीडियो आप सभी को पसंद आया। अगर पसंद आया तो बिल्कुल लाइक शेयर एंड कमेंट करना ना भूले। तब तक के लिए दोस्तों धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम।